हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कक्षा ग्यारहवीं का वार्षिक परीक्षा का हिस्ट्री के पेपर का पूरा सॉल्यूशन। देखिए, सभी प्रश्नों के सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में मिलेंगे। देखिए, इससे पिछले वीडियो में पार्ट फर्स्ट में हमने प्रश्न क्रमांक एक से लेकर दस तक के सभी प्रश्नों के उत्तर देख लिए थे। पार्ट फर्स्ट आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वो आप देख लीजिए, आपको वस्तुनिष्ठ प्रश्न और दसवीं तक के उत्तर आपको मिल जाएंगे। उसके बाद ग्यारह से लेकर छब्बीस तक के सभी उत्तर अब हम इस वीडियो में देख रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं सभी प्रश्नों के उत्तर। देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर, ध्यान देना आपको ये सेट सी का पेपर है, तो आपका सेट सी है तो आप सीधे प्रश्नों के उत्तर लिखते जाइए। देखिए, प्रश्न क्रमांक ग्यारह का उत्तर अथवा वाला हम इसमें कर रहे हैं, तो अथवा वाला है ग्यारह का, ठीक है। तो आप प्रश्न पढ़िए पहले, इसमें पूछा गया था मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया के लोगों की आर्थिक जीवन के बारे में। तो इस प्रकार से आप पूरा इसका आंसर लिखेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आप पूरा आंसर आपको लिखना पड़ेगा इसमें, ठीक है। तो प्रश्न क्रमांक ग्यारह का, देखिए दस तक के उत्तर हमने पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके थे, तो आप दस तक के उत्तर देखना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी जाएगी, उसके माध्यम से आप देख सकते हैं। प्रश्न क्रमांक ग्यारह का हो चुका है इस प्रकार से। प्रश्न क्रमांक बारह देखते हैं। प्रश्न क्रमांक बारह के उत्तर, ठीक है, बारह का उत्तर इस प्रकार से मेन क्वेश्चन किया है, इसमें अथवा वाला नहीं किया है, तो देख सकते हैं आप। इस प्रकार से आप लिखेंगे, पूरा लिखते जाइए वीडियो पॉज करके, ठीक है। इस प्रकार से आंसर लिखेंगे, काफ़ी बड़ा आंसर है ये। उसके बाद इस प्रकार से आप लिखते जाइए पूरा एक एक करके, ठीक है। और उसके बाद हम देखेंगे प्रश्न क्रमांक तेरह का उत्तर, ठीक है। इस प्रकार से पूरा आप लिख लेंगे। चलिए अब प्रश्न क्रमांक तेरह का उत्तर देखते हैं। प्रश्न क्रमांक तेरह में अब्बासी क्रांति के बारे में पूछा गया था, तो प्रश्न क्रमांक तेरह का उत्तर इस प्रकार से आप लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद आगे देखते हैं इसमें अब्बासी क्रांति ही में, ठीक है, आगे और भी लिखना है आपको, तो इतना आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। यदि आप चाहते हैं तो पूरा एक बार पढ़ लीजिए, उसके बाद आप अपने शब्दों में छोटा करके लिख सकते हैं। उसके बाद प्रश्न क्रमांक चौदह का उत्तर देखते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप लिखेंगे प्रश्न क्रमांक चौदह का उत्तर। क्या कारण थे कि ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों को इतिहास की पुस्तकों में शामिल नहीं किया गया? तो कोई एक कारण आप लिख सकते हैं, तो एक कारण इसमें लिख दिया है, ठीक है। इस प्रकार से आप लिख लीजिए प्रश्न क्रमांक चौदह का उत्तर। अब हम देखते हैं प्रश्न क्रमांक पंद्रह का उत्तर। प्रश्न क्रमांक पंद्रह का उत्तर, रोम के समाज में महिलाओं की स्थिति कैसी थी, ये क्वेश्चन था, आप अथवा वाला हमने इसमें किया है तो अथवा लिखा है, आप इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं। प्रश्न क्रमांक सोलह का आप उत्तर हम देखते हैं। प्रश्न क्रमांक सोलह में धर्म युद्धों के प्रभाव या परिणाम, ये धर्म युद्धों के परिणाम क्या थे? तो धर्म युद्धों के परिणाम इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। पहले धर्म युद्ध को थोड़ा समझा देंगे, उसके बाद परिणाम आप लिख लेंगे, ठीक है। चार आप परिणाम लिख लेंगे तो आपको पूरे नंबर आपको मिलेंगे। उसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक सत्रह का उत्तर, ठीक है, अथवा वाला है इसमें, कर रहे हैं इसमें, तो आप अथवा वाला इस प्रकार से लिखेंगे, ठीक है। प्रश्न क्रमांक सत्रह का उत्तर।
काफ़ी बड़े हैं उत्तर, तो आपको लिखने ही पड़ेंगे, वैसे हिस्ट्री में काफ़ी बड़े उत्तर होते हैं। प्रश्न क्रमांक 18 का उत्तर, ठीक है, 18 का उत्तर, नहर तथा रेलवे परिवहन के सापेक्षिक लाभ निम्नलिखित हैं। इसमें पूछा था कि क्या है, तो नहरों के सापेक्ष लाभ इस प्रकार से आप लिखेंगे और नहरों के सापेक्षिक लाभ लिखने के बाद आप लिखेंगे रेलवे परिवहन के सापेक्ष लाभ। तो इस प्रकार से आप दोनों के लिख लेंगे, कंप्लीट आपका क्वेश्चन इस प्रकार से पूरा हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं प्रश्न क्रमांक 19 का उत्तर। ठीक है, सभी प्रश्नों के उत्तर हम इस वीडियो में देख रहे हैं, प्रश्न क्रमांक 26 तक के सभी प्रश्नों के उत्तर। ठीक है, तो अब 19 में देखते हैं। ठीक है, उत्तर है इसमें 19 का उत्तर इस प्रकार से आप देखेंगे और लिख लेंगे। गोल्ड रश के बारे में उसमें पूछा गया था, तो इतना आपको लिखना है। ठीक है, इतना आप लिख लीजिए अच्छे से, वीडियो पॉज करके लिख सकते हैं। उसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक 20 का उत्तर। प्रश्न क्रमांक 20 में डॉक्टर सनायात सेन को आधुनिक चीन का संस्थापक माना जाता है, तो उनका, उनके बारे में पूछा गया था, उनके सिद्धांत पूछे गए थे, तो आप लिख सकते हैं इस प्रकार से। ठीक है, सिद्धांत हैं ये और उनके बारे में लिखा हुआ है। इस प्रकार से इतना आप लिख देंगे, आपको आंसर के पूरे नंबर मिलेंगे। ठीक है, प्रश्न क्रमांक 21 का उत्तर हम देखते हैं। देखिए इसमें मैप है, मैप में आपको, ठीक है, फर्स्ट वाले क्वेश्चन में आपको ये दर्शाने थे, तो रोम साम्राज्य दर्शाना था, जापान, काला सागर और भूमध्य सागर। तो आप इस प्रकार से दर्शा देंगे। आ वाले में था, आ वाले में था काला सागर और बा वाले में रोम और सा वाले में भूमध्य सागर और यहाँ पर जापान। तो इस प्रकार से आप सभी मिला दीजिए एक एक करके। देखिए यहाँ पर है रोम साम्राज्य, यहाँ पर है भूमध्य सागर, यहाँ पर है काला सागर, यहाँ पर जापान। थोड़ा मैं इसको जूम करता हूँ ताकि आपको क्लियर रहे। ठीक है, इस प्रकार से आप इसको कर लेंगे। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न क्रमांक 22 का उत्तर, मेसोपोटामिया की विश्व को क्या then है, ये क्वेश्चन था, तो इसका आंसर आप इस प्रकार से लिखेंगे। ठीक है, इस प्रकार से आप लिखते जाइए पूरा आंसर। प्रश्न क्रमांक 22 का उत्तर अब हम देखते हैं। ये 22 का देख चुके हैं, 23 का देखते हैं। सामंतों के अत्याचार, जो सामंतों के पतन के कारण है वो क्या थे, तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं सामंतों के पतन के कारण। तो प्रश्न क्रमांक 23 का अथवा वाला हम कर रहे हैं, तो इस प्रकार से चार कारण यहाँ पर लिख दिए हैं। उसके बाद प्रश्न क्रमांक 24 का उत्तर देखते हैं। यूरोप के पुनर्जागरण में यूरोप में वैज्ञानिक क्रांति को जन्म दिया, तो यहाँ पर लिखना है आपको वैज्ञानिक क्रांति का जन्म किस प्रकार हुआ यूरोप में। तो प्रश्न क्रमांक 24 का उत्तर इस प्रकार से आप लिखेंगे। ठीक है, इस प्रकार से लिखते जाइए, 1 2 3 4। ठीक है, तो आप इस प्रकार से लिख लेंगे। उसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक 25 का उत्तर। प्रश्न क्रमांक 25 का उत्तर इस प्रकार से लिखेंगे और आगे भी आपको लिखना है औद्योगिक क्रांति।
के लिए निम्नांकित कारण उत्तरदायी थे। ठीक है, तो राजनीतिक कारण, साम्राज्यवाद का विकास, जनसंख्या में वृद्धि, कोयले की उपलब्धता, तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। और औद्योगिक क्रांति ये हो चुका है आपका। ठीक है, उसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक 26 जो कि लास्ट क्वेश्चन है। मेजी काल में जापान में प्रत्येक क्षेत्र में आधुनिकीकरण के ठोस कदम उठाए गए, जिसमें जापान का पूरी तरह कायाकल्प हो गया। इस प्रकार से आप पूरा देख लीजिए इसका और वर्णन कर दीजिए। ठीक है, प्रश्न क्रमांक 26 आपका पूरा हो गया है। इस प्रकार से हमने पूरे पेपर का सॉल्यूशन देख लिया है। आपने अन्य विषयों के पेपर के सॉल्यूशन नहीं देखे हैं तो चैनल प्लेलिस्ट पर जाइए, वहाँ से आप देख सकते हैं। Thanks for watching. दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thanks for watching again.